आज मैं आपको ये बेहतरीन रेसिपी बना के दिखाने वाला हूँ, paneer ajwainitikka. तो आपने करना क्या है, इतनी बेहतरीन रेसिपी सीखने के लिए वीडियो को पूरा देखना है। paneer ajwainitikka बनाने के लिए आपने जो सबसे पहला काम करना है वो ये है, पनीर को काटना है। तो मैंने एक पनीर का टुकड़ा लिया हुआ है, तो इसको मैं ऐसे काट लूँगा, देखिए टिक्के की शक्ल में। ऐसे काटने के बाद आपने यहाँ से भी निकाल देना है, ये देखिए इस तरीके से, और इतना मोटा, इतना ही मोटा काटें, इससे पतला ना काटें। पतला काटने से क्या होता है, पनीर टूट जाता है। इस चीज़ का आपने रखना है ध्यान। ये देखिए ऐसे। तो मैं 8 पीस काटने वाला हूँ, तो आपने भी 8 पीस काट लेना है मेरी तरह, जैसे कि मैं काट रहा हूँ इस तरीके से। देखिए पनीर काटने के बाद आपने करना क्या है, एक बर्तन में ऐसे खोल के टिक्के डाल देना है, जैसे कि मैंने डाले। और इसमें आपने डालना है अजवाइन सबसे पहले आधा टीस्पून, ऐसे मसल के देखिए इस तरीके से। 2 पिंच Kasuri Methi, 2 पिंच काला नमक, 1 टीस्पून हरी मिर्च का पेस्ट। ये सारी चीज़ें डालने के बाद आपने देखिए ऐसे अच्छे से इसको मिक्स करना है, ऐसे लगा देना है मसाले चारों तरफ ऐसे अच्छे से, और इसको आपने रख देना है साइड में। अब आपने क्या करना है आपको दिखाता हूँ। एक पैन लेना है, पैन के अंदर आपने डालना है 3 टेबल स्पून सरसों का तेल, ये देखिए ऐसे, और तेल को गर्म होने दें। जब आपका तेल गर्म हो जाएगा, ऐसे धुआं निकल रहा है इसमें से, तब आपने गैस बंद कर देना है। ऐसे चलाना है देखिए तेल को इस तरीके से। उसके बाद आपने इसमें डालना है 2 टेबल स्पून बेसन और आधे से आधा टीस्पून हल्दी। इसको ऐसे देखिए भून लेना है गैस बंद करके। ये देखिए ये गया भून। अब आपने क्या करना है, इसको फटाफट एक बॉल में डाल देना है। इसमें ना रखें, नहीं तो क्या होगा, कलर हो जाएगा ख़राब। इस तरीके से देखिए आपने बॉल में फटाक से डाल देना है ताकि कलर अच्छा रहे, और पूरा पोंछ के डाल दें जैसे कि मैं डाल रहा हूँ। उसके बाद आपने इसमें डालना है 3 टेबल स्पून Hung Curd, यानी कि टंगा हुआ दही। दही को कैसे टांगते हैं इसका वीडियो मैंने बना के बताया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा तो आपको लिंक मिलेगा ऊपर आई बटन में। 1 टेबल स्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा टीस्पून जीरा पाउडर, आधा टीस्पून Yellow Chilly Powder, 1 teaspoon Kasuri Methi, 1 teaspoon Garam Masala, आधा टीस्पून अजवाइन, ये भी मसल के आपने डालना है, नमक आधा टीस्पून लेमन जूस एक टेबल स्पून, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़े से धनिए के पत्ते, एक टीस्पून चाट मसाला। ये चटाके के लिए है। ये सारी चीज़ें डालने के बाद आपने ऐसे मिक्स करना है, देखिए इस तरीके से। कलर देखा, क्या बेहतरीन कलर आया है, नेचुरल कलर। अजवाइनी का कलर ऐसा होना चाहिए, ना लाल होना चाहिए ना एकदम पीला होना चाहिए। ये परफेक्ट कलर है। मैंने बनाया है इसलिए नहीं, ये सच में असली कलर है। जो हमारे शेफ़ हैं तंदूर में जो काम करते हैं उनको पता चल गया होगा कि कितना बढ़िया कलर आया है। अब आपने क्या करना है, ये जो पनीर हमने MARINATE करके रखा था इसमें डाल देना है। डालने के बाद आपने ऐसे मिक्स नहीं करना है चिकन की तरह। ये देखिए इस तरीके से एक एक टिक्के में मसाला लगाना है। पनीर टिक्के का तरीका यही है मसाला लगाने का, एक एक पीस में आपने मसाला लगाना है, जैसे कि मैं लगा रहा हूँ इस तरीके से। ऐसे पनीर में मसाला लगाने के बाद आपने क्या करना है, इसमें डालना है ये, इसको बोलते हैं सासलिक। टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज आपने ऐसे काट लेना है। उसके बाद आपने क्या करना है, अब आपने पतली वाली चौरस सीख लेनी है और सबसे पहले ये लगाना है, देखिए ऐसे। उसके बाद एक पनीर इस तरीके से। उसके बाद आप चाहे टमाटर चाहे प्याज ऐसे लगाएं, ये देखिए ऐसे। फिर इसको खींचना है जहाँ तक आपने लाना है सीख को, ये देखिए इतनी दूर तक। फिर एक पनीर इस तरीके से ये, उसके बाद ये। अब मैं आपको बता दूं ये सासलिक लगाते क्यों हैं। इससे क्या होता है, पनीर के बीच में जगह मिलती है और पनीर अच्छे से पक पाता है, मतलब गर्म हो पाता है। अगर आप ये नहीं लगाएंगे तो पनीर चिपक जाएगा और अंदर से गर्म नहीं होगा। इस चीज़ का ध्यान रखना। और इससे क्या होता है, आपका पोषण बड़ा लगता है और खूबसूरत भी लगता है। आप चाहें तो तीनों चीज़ें भी लगा सकते हैं, तो पोषण आपका और भी बड़ा लगेगा। तो अब मैं इसी तरीके से सारा लगा लूँगा, आप भी ऐसे ही लगा लें। पनीर मैंने लगा लिया है। तो सबसे आखिर में आपने क्या करना है, यहाँ पर ज़्यादा सासलिक लगाएं या फिर आप प्याज काट के भी लगा सकते हैं मोटी, या फिर आप टमाटर लगा लें। क्यों? ताकि आपका टिक्का नीचे ना गिरे, इसके लिए ये काम आपने करना है। देखिए, और अगर आपको लगे मसाला आपका छूट गया है तो आप ऐसे मसाला लगा भी सकते हैं, लेकिन हमारा छूटा नहीं है। बहुत ही प्यारा लग रहा है, देख रहे हैं ना आप कितना मस्त लग रहा है, मज़ा आया ना आपको। अब आपने क्या करना है, आपने इसको डाल देना है तंदूर के अंदर और तुरंत लगा देना है ढक्कन। चार मिनट के बाद आपने इस तरीके से देखिए टिक्का निकालना है, जैसे कि मैंने निकाला, और इसके ऊपर इस तरीके से बटर या फिर देसी घी लगाना है ऐसे। बटर या घी लगाने के बाद आपने क्या करना है, इसको कम से कम दो मिनट बाहर रखना है टांग के, ताकि जो इसमें पानी होता है वो नचुड़ जाए। दो मिनट के बाद आपने करना क्या है, दोबारा से तंदूर में डाल देना है। और कितनी देर के लिए, सिर्फ दो मिनट के लिए। बढ़िया कलर आ जाएगा और पनीर एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। अब आपने दिल को थाम के रहना है। क्यों, ये देखिए क्या चीज बन के तैयार हुई है, देख रहे हैं ना आप, एकदम जबरदस्त। तो ऐसे ही आपने बनाना है ajwaini paneertikka. अब आपने क्या करना है, हमेशा की तरह आपने हमेशा की तरह आगे से ऐसे सीख को साफ करना है, देखिए इस तरीके से अच्छे से। उसके बाद आपने क्या करना है, चाकू लेना है और उल्टे चाकू से देखिए ये निकाल देना है, क्योंकि ये ज़्यादा जल जाते हैं। देखिए इस तरीके से इनको रखना है। उसके बाद क्या करना है, आपने आपने एक ऐसा प्लेटर लेना है जिसमें गार्निश कर लेनी है। उसके बाद इस तरीके से देखिए टिक्का रख देना है सेंटर में और सीख को ऐसे प्यार से घुमाना है, देखिए इस तरीके से। या फिर आप ऐसे ऊपर हाथ रख सकते हैं और ऐसे घुमाएं और सीख को अच्छे से घुमा के प्यार से निकालें, देखिए, ताकि ऐसा लगे कि बस सीख के साथ ही आपने टिक्के को रख दिया। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, मजा आ गया। अब आपने क्या करना है, इसके ऊपर डालना है हल्का सा ऐसे चाट मसाला, जैसे कि मैंने डाला, और धनिए के पत्ते। अब यह है पिकअप। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, मेरा काम पसंद आया है, तो आपने क्या करना है, आपने करना है चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ। हमारा वीडियो देखने के लिए thank you so much.